अस्तावानेकुम नाजरीन, वेलकम टू जैदी स्किचेन, मैं हूँ आपकी गोस्ट फात्मा जैदी, और आज जो मैं आपके लिए मज़ेदाल सी डिश लेकर आई हूँ, उसका नाम है चिकन चिली ड्राइग। करें हैं चिकन को अड़ीन, मैं आदा किलो गॉं खोलें सिक्रिक्टाइ और मेरेशन हमाने बदाना, अक्षाइब केशों मैं डिया है। जैकन दोकी टीविस्पून, मैं टैबल स्काइब डिया रहते हैं। दो टेबल स्पून मैंने कॉन फ्लोर, दो टेबल स्पून मैंने यह सिर्का लिया, इसमें डाल रही हूं, एक मैंने टी स्पून जो लिया है वो चिकन पॉडर लिया है और वन टी स्पून मैंने काली मिर्च लिया, आफ टी स्पून मैंने इसलिए लिया कि चिकन पॉडर में भी नमक होता है, तो इसलिए मैंने इसको कम नुडाला है और एक चमज मैंने यह लाषान अदर्ण का पेस्ट, वन टेबल स्पून, एक अंडा, अब चीज़े हमने इसमें डाल ली अब हम इसको मेरिनेट मेरिनेशन करेंगे अच्छी तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसको हम 15-20 मिनट के लिए फ्रीज में रख लेंगे अब हम इसकी sauce prepare करेंगे, सबसे पहले हम एक बाउल में एक गिलास पानी डालेंगे और उसमें ये chicken cubes मैंने दो ली है, ये मैं इसमें डाल रही है ये औस्टर सॉस है, ये भी मैंने दो चम्मच ली है ये चिली केचप है, ये भी दो चम्मच ये चिली सॉस है, ये भी मैंने दो चम्मच ली है दो चम्मच से मतलब है कि टू टेबल स्पून टी स्पून नहीं, टेबल स्पून ये सोया सॉस है, ये भी मैंने दो टेबल स्पून ली है और दो टेबल स्पून मैंने यह अच्छी तरह मिक्स कर लिया है यह मारा तैयारे सॉस और जो हमने चिकन को मेरिनेट किया था अब हम उसको फ्राइब रहते हैं जी तेल हमारा अच्छी तरह गरम हो चुका है और जो मेरिनेट हमने चिकन किया था उसको 10-15 मिनट हो चुके है अब हम उसको फ्राइब करेंगे और इसमे डालेंगे तेल के अंदर नॉर्मल फ्लेम पे आप इसको बनाएगा जी देखिया हमारा जो चिकन है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है बस अब आभी इसको उतारेंगे चूला में ओफ कर रही है जी चिकन हमारा फ्राइब हो चुका है अब हम इसकी सॉस को रेडी करते हैं सबसे पहले यह मखन मैस में डाल रही हूं तो हम घोल लेंगे अगर आपके पास बटर ना हो मखन या बटर आपके पास ना हो तो आप ऑईल भी यूज कर सकते हैं अब हम इसमें यह गार्लिक पेल दालेंगे बंटेगे लिए तो साथ ही हम इसमें यह मैंने चार से पांच हरी मिच्चे काटली वो डाल देगे फूरा सा इसको भून लेंगे और इसमें मैं वो तेज़ दालेंगे अच्छी तरह हम इसको पकाएंगे यह अच्छी तरह इसको हमने भून लिया है इसमें चुके कॉन फ्लोर भी था और मैदा भी था तो यह जब आप डालेंगी तो यह एकदम गाड़ा होगा तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डालेंगी साथ में अब मैं इसमें शिबला मिज डाल रही हूँ और इसमें मैं चिकन को मिक्स कर दूंगे यह हरी प्याज मैं इसमें डाल रही हूँ बस यह डाल के मैं इसको डिश आउट कर लूंगी और यह थोड़े से मैं सीज डाल रही हूँ इसमें यह देखे नाजियर मेरा चिकन चिली ड्राइब बिल्कुल रैडी है तयार है बहुत मजेगा बनाए इंशाल्ला आप इसको जब अपने करेंगे तो आपको भी यह मेरी रैसिपी पसंद आएगी और जब आपको यह पसंद आए मेरी रैसिपी तो आप कमेंट्स में जरूर मुझे बताईगा लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत बुलेगा इंशाल्ला अगले वीडियो में आप से बहुत जन्द मुलकात होगी अपना बहुत ज्यादा खयाल रखिएगा मुझे दूआउ में याद रखिएगा अल्लाह अफि